नमस्कार स्वागत आप सभी का नियूस रूम पोस्ट की खास पेसकर स्पोर्ट्स पोस्ट में भारत और अफगानिस्तान के बीच आज 17 जर्वन एको तीन मैचे को टी-20 सिरीज का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा इस मैच के लिए दोनों टीमें शाम 7 बजे से बैंगलूरू के एमचिननस्वामी स्टेडियम में आमने सामने होंगी इस दोरान अफगान की टीम की नजर इस फॉर्मिट में लगातार मिल रही हार की क्रम को तोड़ने पर होगा तो ये जानते कि आज के मैच में कौन कौन से खिलाड़ी आपकी ड्रीम 11 टीम के लिए गेम चेंजर चाबित हो सकते हैं दरसल रोहिश शर्मा एंड कंपनी ने मौझूदा तीन मैच की सीरीज में दो जीरो की अजय बढ़त बनानी है और अब उसका लक्ष तीन जीरो से क्लीन स्विप करना है अपने आखरी मैच में भारत ने टॉसित का पहले गेंदबाजी का फैसला किया अर्शदीब सिंग उनके सरुस्रेट केंदबाज थे उन्होंने केवल 32 रन देकर अफगानिस्तान के तीन बल्ले बाजो को आउट किया नवी विश्नो अक्षर पटेल ने भी वहाँ पर अच्छी गेंदबाजी करी और अफगानिस्तान को 172 रन पर रोकने में मदद की और लक्ष का पीछा यससवी जैसवाल और शिवम दूबे ने किया क्योंकि इस जोड़ी ने अर्ज सतक बना कर 6 विकेट से जीत हासिल की बैंगलोर में आज 17 जोनरी को मौसम साफ रहेगा आपको बता दे और जो वहां का टेंपरेचर है वो 28 डिग्री सेल्सेस के आसपास रहेगा यानि कि बल्ले बाजे और गेंद बाजो के लिए भरपूर वहां पर खेलने लायक वहां पर मौसम रहेगा चिनिसवाय स्टीअम भारत में बल्ले बाजों के लिए किसी स्वर्ण से कम नहीं है डि आप obrent से बाहर है और फो और वापस आना चाहते लिए बल्ले बाजी करने के लिए स्टेडियम है या गेंद बाजो जादरान और विराट कोली और आल राउंड में बात करें तो मुहमत नभी अक्षर फटेल एम उमर जाई और गुलबदी नायब और शिवम दूबे यह कुछ खिलाडी है जो आल राउंड में अच्छा खेल दिखा सकते हैं और गेंदवाज में अर्शदीब सिंग तो यह खि जाते हैं बता दें न्यूज रूम पोस्ट इस तरह के किसी भी खेल को बढ़ावा नहीं देता अगर आप इस गेव को खेल रहे हैं तो अपने रिस्क पर खेल में साधे से बड़ बबस्त नहीं और वीसी का गोगले देख तेरी न्यूज रूम पोस्ट